नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Raju SIR के नाम से इस यूट्यूब चैनल के अंदर। एमसीक्यू वीडियो की इस कड़ी के अंदर एक और नया एमसीक्यू वीडियो हम लेके आए हैं। SSC CRPF ESIC exam के पॉइंट ऑफ व्यू में कुछ इंपॉर्टेंट, कुछ ट्रिकी, कुछ कंसेप्चुअल एमसीक्यू जिनको सॉल्व करने वाले हैं विद रैशनल। आप लोगों से गुजारिश, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव डालना ना भूलें। तो शुरुआत करते हैं एक बेहतरीन एमसीक्यू सेशन की, जिसके अंदर हम बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू में बहुत महत्वपूर्ण कंसेप्ट लेके बैठे हैं। तो इसी एमसीक्यू की कड़ी के अंदर आज के इस एमसीक्यू सेशन का सबसे पहला एमसीक्यू आप लोगों के सामने ये रहा। The chart of a client hospitalized with a fracture femur revealed that the client is colonized with MRSA. The nurse knows that the client. Question क्या पूछ रहा है? एक मरीज है जिसको हॉस्पिटलाइज हुआ है, फीमर फ्रैक्चर हुआ है और उसमें एमआरएसए जो है वो कॉलोनाइज हुआ है, एमआरएसए। क्वेश्चन पूछ रहा है आपको कि नर्स क्या जानती है, है ना। Nurse knows that the client will not display symptom of infection, infection के सिम्टम डिस्प्ले नहीं करेगा। Is less likely to have an infection, infection होने की संभावनाएं कम है। Can be placed in the room with others, दूसरों के साथ रख सकते हैं। Can not colonize other infection with MRSA, MRSA के साथ में दूसरे इंफेक्शन कोलोनाइज नहीं हो सकते। फटाफट से जवाब लिखिएगा। हॉस्पिटलाइज पेशेंट हुआ है, फीमर फ्रैक्चर हुआ है और एमआरएसए कोलोनाइज हुआ है वहां पे। फटाफट से जवाब लिखिएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कुछ लोगों ने जवाब देने की कोशिश की है, समझिएगा कहानी बहुत क्लियर है। फीमर फ्रैक्चर में एमआरएसए जब कोलोनाइज्ड होता है, एमआरएसए जब कोलोनाइज होता है तो उसमें कोई दूसरे सिम्टम इंफेक्शन के साथ में एसोसिएटेड नहीं होते हैं। तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा, will not display symptom of infection, infection के सिम्टम ये क्लाइंट डिस्प्ले नहीं करेगा। ए यहाँ पे करेक्ट आंसर है, डिस्प्ले नहीं करेगा। एमआरएसए के साथ में मरीज कोई और सिम्टम डिस्प्ले नहीं करेगा। बी इनकरेक्ट है क्योंकि क्लाइंट जो है वो बहुत ज्यादा डेवलप होने की संभावना होती है MRSA following any invasive procedure, तो लेस लाइकली यहाँ पे खोटा जवाब है क्योंकि आ, किसी भी आ, जो है प्रोसीजर के बाद में एमआरएसए जो है आ, होने की संभावना जो है ज्यादा रहती है। सी इनकरेक्ट है क्योंकि क्लाइंट जो है उसको अदर क्लाइंट के साथ में नहीं रख सकते एमआरएसए वाले मरीज को। और लास्ट है एमआरएसए कोलोनाइज नहीं होता, ये खोटा जवाब है। एमआरएसए जो है वो कोलोनाइज होने की पूरी संभावनाएं रहती है। तो बी, सी और डी तीनों ही खोटे जवाब है। ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, will not display symptom of infection. बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिए।
A client is admitted with Clostridium difficile. The nurse would expect the client to have, मरीज जो है वो एडमिट हुआ है क्लोस्ट्रीडियम डिफिकल लेके, तो नर्स एक्सपेक्ट करती है कि मरीज को क्या होगा, diarrhoea containing blood and mucus, cough, fever and shortness of breath, anorexia, weight loss and fever, development of deep leg ulcer. चार ऑप्शन यहाँ पे लिखे हुए हैं। मरीज एडमिट हुआ है और क्या लेके हुआ है, Clostridium difficile. Pseudomembrane colitis infection जो है उसकी वो जो होता है क्लोस्ट्रीडियम डिफिकल के साथ में होता है। सिम्टम जो होता है स्यूडो मेम्ब्रेनियस कोलाइटिस है ना, जो मरीज क्लोस्ट्रीडियम डिफिकल के साथ में होता है उस मरीज को स्यूडोमेम्ब्रेनियस कोलाइटिस नाम का इंफेक्शन बहुत कॉमनली देखने को मिलता है। तो जिस मरीज को स्यूडोमेम्ब्रेनियस स्यूडोमेम्ब्रेनियस कोलाइटिस बीमारी होती है उस मरीज में diarrhoea containing blood, mucus and WBC देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर डेफिनेटली क्या बनेगा, A, diarrhoea containing blood and mucus. A यहाँ पे करेक्ट आंसर है। क्लोस्ट्रीडियम डिफिकलाई एक्सपेक्टेड सिम्टम ये रहेंगे, fever, cough and shortness of breath ये देखने को नहीं मिलेगा क्लोस्ट्रीडियम डिफिकली के साथ में। Anorexia, weight loss, fever and deep leg ulcer ये सारे इस इन्फेक्शन के साथ में एसोसिएटेड नहीं है। तो ये तीनों खोटे जवाब है, ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा। An elderly client asked the nurse how often he will need to receive immunization against pneumonia. Elderly client है, नर्स से पूछ रहा है कि न्यूमोनिया के अगेंस्ट जो है इम्यूनाइजेशन की नीड उसको कब कब रहेगी। Nurse should tell the client that she will need an immunization against pneumonia every year, every two year, every five year, every ten year. Immunization against pneumonia का रिकमेंडेशन कितने टाइम पीरियड के अंदर होता है, ये क्वेश्चन ने पूछा है। फटाफट से जवाब लिखिएगा। एल्डरली क्लाइंट का मतलब है, देखिएगा क्लाइंट एल्डरली है तो एल्डरली क्लाइंट का मतलब होता है ओवर सिक्सटी और सिक्सटी फाइव है ना, पैंसठ साल से बड़ा मरीज है यहाँ पे। निमोनिया के अगेंस्ट उसको इम्यूनाइजेशन हर पांच साल में होना चाहिए। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। कई लोगों ने बिल्कुल सही जवाब देने की कोशिश की है। हर पांच साल, सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। निमोनिया के अगेंस्ट इम्यूनाइजेशन हर पांच साल के अंदर रिकमेंडेड होता है एल्डरली क्लाइंट के अंदर, क्रॉनिक इलनेस वाले मरीज के अंदर। ऑप्शन ए और ऑप्शन बी इनकरेक्ट है क्योंकि ये वैक्सीन जो होता है ये इम्यूनिटी का टाइम पीरियड जो है वो बहुत शॉर्ट है, एवरी ईयर और एवरी टू ईयर इतना नहीं है। और डी इनकरेक्ट है क्योंकि ये जो टाइम पीरियड है ये बूस्टर इम्यूनाइजेशन का टाइम पीरियड है, दस साल ज्यादा टाइम हो जाता है, पांच साल में रिपीट करना होता है आपको इंजेक्शन। तो ए, बी और डी तीनों खोटे जवाब हो गए, सी करेक्ट आंसर है, एवरी फाइव ईयर। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, मैक्सिमम लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा।
The nurse is caring for a client following a right nephrolithotomy. मरीज को कौन सी सर्जरी हुई है? Right nephrolithotomy. Post operative the client should be position, कौन सी पोजीशन रखोगे? राइट साइड का नेफ्रोलिथोटमी होता है। जब राइट साइड का नेफ्रोलिथोटमी होएगा तो पोस्ट ऑपरेटिव पोजीशन पूछिए आपको, on the right side supine, on the left side prone. चार ऑप्शन लिखे हुए, हमेशा ध्यान रखिएगा। वेरी गुड, कुछ लोगों ने जवाब देने की कोशिश की है। हमेशा ध्यान रखिएगा जब भी किसी ऑप्शन में दो ऑपोजिट जवाब हो, ऑप्शन हो, जवाब उसी में से होता है। अब एक किसी पर्टिकुलर साइड की नेफ्रोलिथोटमी हुई है तो उसी पे जोर देना है, तो सुपाइन और प्रोन तो नहीं हो सकता क्योंकि ये पोजीशन वहां पे हम नहीं देते हैं, तो बी और डी तो वैसे ही खोटे हो गए। और नेफ्रोलिथोटमी जिस साइड की होती है पोजीशन हमेशा अनऑपरेटिव साइड या नॉन ऑपरेटिव साइड में दिया जाता है। तो ऑपरेटिंग साइड है राइट, तो पोजीशन को किस तरफ होगा? लेफ्ट साइड में, क्योंकि ऑपरेटिंग साइड को आपको ऊपर रखना है, नहीं तो वहां पे ब्लीडिंग और ड्रेनेज होने की संभावना होती है। तो जब आप राइट साइड में हुआ तो आप लेफ्ट लेटरल दे दो, लेफ्ट में ऑपरेट हुआ तो राइट साइड में दे दो, तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में देंगे तो सी करेक्ट आंसर है, इसलिए ए बी खोटा हो गया। तो ए बी और डी जब तीनों खोटे जवाब है तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? सी। बहुत ही बढ़िया, मैक्सिमम लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूँ, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा, नेफ्रोलिथोटमी के बाद में position C, very good very good. Next देखिएगा, नोबल नर्सिंग इंस्टीट्यूट, आप प्ले स्टोर पे जाइए, नोबल नर्सिंग इंस्टीट्यूट टाइप कीजिए, इस तरीके का लोगो वहां पे आपको दिखेगा। ऐप को इंस्टॉल कर दीजिए, ऐप को इंस्टॉल कर दीजिए। इंस्टॉल करने के बाद में प्रोफाइल साइट में जाके सेटिंग में ऐप को रेटिंग और इसके अलावा वहां पे अपना सुझाव ऐप के बारे में जरूर लिखे। नोबल नर्सिंग इंस्टीट्यूट का ऐप यूट्यूब प्ले स्टोर के ऊपर आपको मिलेगा, उसको जरूर डाउनलोड कर दीजिए। कुछ लेक्चर्स वहां पे आपको मिलेंगे और इन फ्यूचर बहुत सारी चीजें इस ऐप के ऊपर आने वाली है, तो ऐप को इंस्टॉल करना बिल्कुल ना भूले। ये पहला काम। दूसरा काम, ऑफलाइन क्लासरूम स्टडी स्टार्ट हो रहा है, नया बैच एक फरवरी से, फर्स्ट फरवरी से न्यू बैच है। इवनिंग का टाइम पीरियड रहेगा, ढाई बजे से लेके साढ़े पांच बजे का ये टाइम पीरियड रहेगा। इवनिंग बैच एक फरवरी से डिक्लेयर है, ढाई से साढ़े पांच बजे का। डॉक्टर एम डी सिंह के द्वारा संचालित ये institute Noble nursing institute, doctor M D Singh के द्वारा संचालित इस इंस्टीट्यूट में दो दिन का फ्री डेमो क्लास आपको मिलेगा। वन फेब और टू फेब को फ्री डेमो क्लास आपको वहां पे मिलेगी। और रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, वन थाउजेंड रजिस्ट्रेशन फीस है वहां पे। और आपको अगर एक फरवरी तक आप कंप्लीट फीस डिपॉजिट कराते हैं तो सिक्सटीन थाउजेंड आपका फीस रहेगा। सिक्स मंथ का कोर्स ऑफ ड्यूरेशन रहेगा, जिसमें सारे सब्जेक्ट एक्सपर्ट फैकल्टी के द्वारा आपको डिटेल से वहां पे टीच करवाया जाएगा। तो जरूर रीच करें एक, एक नया नोवेल इंस्टीट्यूट जहां पे आपको बेहतरीन प्लेटफॉर्म मिलेगा आपके डेस्टिनी तक पहुंचने के लिए। तो एक वेल नोन एक्सपर्ट फैकल्टी के द्वारा आपको सिक्स मंथ के अंदर कंप्लीट कोर्स ड्यूरेशन टीच करवाया जाएगा। From first Feb two days free demo class है।
रजिस्ट्रेशन फीस वन थाउजेंड रुपीज है जो आप डिपॉजिट करवा सकते हैं, अपनी सीट को कंफर्म करें। फ्री डेमो क्लास रहेगा टू डेज का और एड्रेस है ऑपोजिट लहरिया स्वीट होम, भगत की कोठी, न्यू पाली रोड, जोधपुर। तो फटाफट से रीच करें और अपने बेहतरीन भविष्य की तरफ एक पांव बढ़ाएं और जुड़ जाइए एक बेहतरीन इंस्टीट्यूट के साथ में कंसेप्चुअल स्टडी करने के लिए। ऐसा कंसेप्ट जो एक बार आपने बना डाला, एक बार अपने दिमाग के खुट्टी के अंदर वो कंसेप्ट टिंगा डाला, आधी रात को भी कोई पूछेगा तो आप जवाब देने के काबिल बन जाओगे। इतना भरोसा इस इंस्टीट्यूट के द्वारा आपको दिया जाएगा। तो बेहतरीन प्लेटफॉर्म, बेहतरीन subject wise study, medical surgical nursing, paediatric nursing, fundamental of nursing, obstetric psychiatric nursing, microbiology, nutrition, सारे subject with detail conceptual study यहाँ पे आपको पढ़ने को देखने को मिलेगी। तो फटाफट से जुड़ जाइए एक बेहतरीन इंस्टीट्यूट के साथ में। दो काम आपको करने हैं, पहला काम आप ऐप को इंस्टॉल कीजिए और दूसरा काम जल्दी से अपनी रजिस्ट्रेशन कंफर्म करिए। और एक फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, इवनिंग बैच है, टाइम ढाई से साढ़े पांच का। जुड़ जाइए और शुरू करिए अपने एक बेहतरीन फ्यूचर की जर्नी। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा। A nursing assistant is referred to the employee health officer with symptom of latex allergy. The first symptom usually noticed by those with latex allergy is. एक नर्सिंग असिस्टेंट है और ये रेफर कर रहा है एम्प्लॉय हेल्थ ऑफिस में सिम्टम ऑफ लेटेक्स एलर्जी का। पहला सिम्टम क्या रहेगा जो नोटिस करेंगे लेटेक्स एलर्जी का? सबसे फर्स्ट सिम्टम वहां क्या देखने को मिलेगा? Oral itching after eating banana, swelling of the eyes and mouth, difficulty in breathing और swelling and itching of the hands. Latex allergy का फर्स्ट साइन, फर्स्ट साइन क्या रहेगा लेटेक्स एलर्जी का? लेटेक्स एलर्जी ज्यादातर लेटेक्स एलर्जी लेटेक्स का एक्सपोजर होने से होती है और ये आप कॉन्टेक्ट डर्मेटाइटिस कह सकते हो। तो लेटेक्स का सबसे पहले कॉन्टेक्ट जो होता है वो हैंड में होता है। वेरी गुड, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर रहेगा swelling and itching of the hand. ये सिम्टम डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। ये कॉन्टेक्ट डर्मेटाइटिस का साइन है। किसका साइन है? कॉन्टेक्ट डर्मेटाइटिस का। और कॉन्टेक्ट डर्मेटाइटिस जो है वो लेटेक्स एलर्जी का पहले साइन के रूप में देखने को मिलेगा, जहां पे हैंड में स्वेलिंग और ईचिंग देखने को मिलेगी। तो ये कॉन्टेक्ट डर्मेटाइटिस वहां पे देखने को मिलेगा। ए, बी और सी जो है वो फर्स्ट साइन नहीं है लेटेक्स एलर्जी के, ये बाद में होंगे, है ना। बाद में जब सिस्टमिक साइन होगा तब हो सकता है कि आई और माउथ में स्वेलिंग हो जाए, ब्रीदिंग डिफिकल्टी होने लग जाए, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होने लग जाए, ये लेटर ऑन साइन है। फर्स्ट साइन हमेशा रहेगा swelling and itching of the hands. D यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूँ, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा।
सिल्वर नाइट्रेट बहुत इंपॉर्टेंट मेडिकेशन। ड्रेसिंग कर रहे हो आप, अप्लाई कर रहे हो आर्म और चेस्ट वाले एरिया में, जिस मरीज को फुल थिकनेस बर्न हुआ है, एक पेशेंट है फुल थिकनेस बर्न हुआ है आर्म और चेस्ट के एरिया में, आपने ड्रेसिंग लगाई सिल्वर नाइट्रेट की, तो अब ऑप्शन दे रहा है आपको कि आप एज ए नर्स क्या करेंगे, चेंज करेंगे ड्रेसिंग को हर शिफ्ट में, गीला करेंगे ड्रेसिंग को स्टेराइल वाटर से, चेंज कर देंगे ड्रेसिंग को जब भी वो सॉइल देखने को मिले, और मॉइस्चर कर देंगे ड्रेसिंग को नॉर्मल सलाइन से। फटाफट से जवाब लिखिएगा। सिल्वर नाइट्रेट से आपने ड्रेसिंग किया है, उस ड्रेसिंग को फुल थिकनेस बर्न वाले मरीज में आर्म और चेस्ट के एरिया में ये लगाया आपने, तो एज ए नर्स आप क्या करेंगे, फटाफट से जवाब लिखिएगा। वेरी गुड, वेरी गुड। कुछ लोगों ने जवाब देने की कोशिश की है, कुछ लोगों ने जवाब देने की कोशिश की है। दो अलग अलग ऑप्शन है, याद रखिएगा। देखो ये दो ऑप्शन तो खोटे हैं, एक कह रहा है मॉइस्चर करेंगे स्टेराइल वाटर से और एक कह रहा है मॉइस्चर करेंगे नॉर्मल सलाइन से। जवाब इन्हीं में से होगा क्योंकि एक स्टेराइल वाटर कह रहा है, एक नॉर्मल सलाइन कह रहा है, इसका मतलब जवाब यहाँ से होगा। तो हर शिफ्ट में चेंज ड्रेसिंग को करने की जरूरत नहीं होती है, और जब सॉइल्ड हो तभी करेंगे, ये भी खोटा जवाब है, है ना। ड्रेसिंग जो है उसको हर शिफ्ट में चेंज नहीं करते हैं, और जब गंदी हो जाए तभी करेंगे, ऐसा नहीं होता है। ड्रेसिंग का एक टाइम पीरियड होता है, जिस पर्टिकुलर टाइम में ड्रेसिंग को चेंज करना जरूरी होता है, है ना। एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड तक ड्रेसिंग को रखते हैं हम, और उसके बाद में उस ड्रेसिंग को क्या कर देते हैं, चेंज कर देते हैं। और नॉर्मली ड्रेसिंग जो है वो चेंज की जाती है चार से पांच दिन में, फोर टू फाइव डेज के अंदर उसको चेंज करना होता है, तब तक वो वहां पे रखना होता है। ड्रेसिंग जो होती है उसको हमेशा गीला रखना होता है स्टेराइल वाटर से, not normal saline. B correct answer है। मैक्सिमम लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया और कई लोगों ने डी जवाब दिया जो कि खोटा जवाब है। नॉर्मल सलाइन से ये ड्रेसिंग आपको जो है मॉइस्ट नहीं करना है, नॉर्मल सलाइन यूज नहीं लेते हैं मॉइस्ट करने के लिए, तो डी खोटा जवाब है, बी करेक्ट आंसर है। ए सी और डी तीनों ही खोटे जवाब है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूँ, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा, याद रख लीजिएगा स्टेराइल वाटर। नॉर्मल सलाइन कहाँ याद रखना है, बीसीजी के वैक्सीन में। बीसीजी का वैक्सीन को डाइल्यूट करते हैं नॉर्मल सलाइन के अंदर, याद रख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। आगे लेके चलता हूँ, नेक्स्ट देखिएगा। एक मरीज है जो डायग्नोस हुआ है स्टेज थर्ड हॉजकिन्स लिम्फोमा का, थर्ड स्टेज का हॉजकिन लिम्फोमा है, क्या सिम्टम इन्वॉल्व होएँगे, है ना, जब वो थर्ड स्टेज में है तब क्या सिम्टम देखने को मिलेंगे। Hodgkin's lymphoma third stage, third stage, single lymph node और single site, more than one node, single organ of the same side of the diaphragm, lymph node on both side of the diaphragm और disseminated organ and tissues. Which is the correct one? Which is the correct one? Stage third Hodgkin's lymphoma. Which is the correct one? Single lymph node, single site, more than one node, single organ on the same side, or lymph node on both side of the diaphragm and disseminated organ and tissue. Third stage. फटाफट से जवाब लिखिएगा, फटाफट से जवाब लिखिएगा।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखिएगा करेक्ट आंसर यहाँ पे बनेगा सी, करेक्ट आंसर यहाँ पे बनेगा सी। डी खोटा है, बी खोटा है, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। दोनों साइड में डायफ्राम के लिम्फ नोड देखने को मिलते हैं स्टेज थर्ड के अंदर। हॉजकिंस लिम्फोमा अगर आपको पता हो तो उसका कैरेक्टरिस्टिक जो होता है स्टेज वन के अंदर ये लिम्फोमा जो होता है वो सिंगल लिम्फ नोड का इन्वॉल्वमेंट होता है। ये स्टेज वन है, ये स्टेज वन है जिसमें सिंगल लिम्फ नोड जो है वहां पे क्या होती है, इन्वॉल्व होती है। हॉजकिंस लिम्फोमा वाले मरीज के अंदर स्टेज टू के अंदर, स्टेज टू के अंदर ये जो लिम्फोमा होता है ये more than one node single organ on the same side of the diaphragm, ये स्टेज टू में होता है। हमें स्टेज थर्ड पूछा तो थर्ड आंसर बनेगा, स्टेज थर्ड जिसमें डायफ्राम के दोनों साइड के अंदर होता है। और डिसेमिनेटेड ऑर्गन और टिश्यू जो होते हैं स्टेज फोर में होते हैं। तो ए ऑप्शन स्टेज वन को बताता है, बी ऑप्शन स्टेज टू को बताता है और डी ऑप्शन स्टेज फोर को बताता है। हमें कौन सी स्टेज पूछी, थर्ड, तो सी ऑप्शन स्टेज थर्ड को बताएगा। सिंपल सा कंसेप्ट है। तो आपको चारों स्टेप के सिम्टम एक साथ याद हो गए, हुए कि नहीं हुए? चारों स्टेज को आप याद रख लो। यहाँ पे स्टेज थर्ड पूछा इसलिए करेक्ट आंसर क्या बनेगा, सी। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, समझ में आया? वेरी गुड, वेरी गुड। चलो आगे लेके चलता हूं। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा। एक मरीज है जो रिसीव कर रहा है मेथोट्रेक्सेट। मरीज को कौन सी दवाई मिल रही है? मेथोट्रेक्सेट। सीवियर रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, मरीज को सीवियर रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो गया है, मेथोट्रेक्सेट दवाई मरीज रिसीव कर रहा है। नर्स जो है वो क्लाइंट को क्या चीज लेने से अवॉइड करने का कहेगी? समझ लो बात को। मेथोट्रेक्सेट दवाई रिसीव कर रहा है मरीज, सीवियर आरए है उसको, नर्स जो है क्या चीज अवॉइड करने का कहेगी लेने से? फर्स्ट है एस्प्रिन, सेकंड है मल्टीविटामिन, थर्ड है omega three and omega six fish oil और लास्ट है acetaminophen. Methotrexate severe rheumatoid arthritis का क्लाइंट है, मेथोट्रेक्सेट रिसीव कर रहा है, एक जो है एंटी कैंसरस ड्रग है मेथोट्रेक्सेट। तो क्या चीज इसके साथ में मरीज को अवॉइड करना है, क्या चीज नहीं लेनी है मेथोट्रेक्सेट के साथ में, क्या नहीं लेना होता है? बहुत बढ़िया, थोड़ा दिमाग लगाइएगा। मेथोट्रेक्सेट दवाई जो होती है, मेथोट्रेक्सेट दवाई जो होती है वो दवाई, वो दवाई जो होती है उसका एक एंटीडोट है, कौन सा है कमेंट करिएगा। मेथोट्रेक्सेट का एंटीडोट क्या होता है कमेंट करिएगा, कमेंट कमेंट फटाफट से। मेथोट्रेक्सेट का antidote, methotrexate and yes very good, B nine, vitamin B nine, क्या नाम है बी नाइन का? Yes folic acid. Methotrexate का एंटीडोट क्या है सर? Folic acid. आपने पूछा मेथोट्रेक्सेट, मेथोट्रेक्सेट का एंटीडोट, जवाब मिला फोलिक एसिड। फोलिक एसिड किसमें आएगा? मल्टीविटामिन में।
मल्टीविटामिन में फोलिक एसिड होता है, फोलिक एसिड आप नहीं दे सकते जब मेथोट्रेक्सेट का इफेक्ट लाना है आपको। एंटीडोट नहीं देना है, जो भी मरीज मेथोट्रेक्सेट ले रहा है उसको मल्टीविटामिन नहीं दे सकते। बी करेक्ट आंसर है, डी खोटा है, ए खोटा है। कई लोग ए जवाब दे रहे हैं, बिल्कुल खोटा जवाब है। हर हर जगह एस्प्रिन अवॉइड नहीं करनी होती है। एनाल्जेसिक है एस्प्रिन देते हैं मेथोट्रेक्सेट के साथ में। एस्प्रिन और एसिटामिनोफेन जो है वो पेन को रिलीव करती है, इन्फ्लामेशन को कम करती है, अच्छी दवाई है। रूमेटॉइड मरीज वाले मरीज जो है एस्प्रिन की अगरबत्ती करते हैं, एसिटामिनोफेन की अगरबत्ती करते हैं कि भगवान अगर ये दवाई नहीं होती तो मैं तो, तो दुख कह रे दुख कह रे दुख कह रे करता रहता है कि नहीं है। तो दुख को कम करती है, पेन को रिलीव करवाती है, एनसेड्स है, इन्फ्लामेशन को कम करती है। तो ये दवाइयां तो उनके काम की होती है, ये अवॉइड नहीं करना होता है। तो ए और डी तो यहाँ पे जवाब नहीं बन सकते। बी मल्टीविटामिन नहीं देंगे, ये हमने पढ़ा है। और सी आंसर भी इनकरेक्ट है क्योंकि मेथोट्रेक्सेट के अंदर प्रोटीन जो है वो रूमेटॉइड आर्थराइटिस में बेनिफिशियल होता है, ओमेगा एसिड बेनिफिशियल होते हैं, ये प्रॉब्लमेटिक इश्यू नहीं है। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? B, multivitamin folic acid should be avoided the client who is receiving methotrexate. Very good, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा। A suitable diet for a client with cirrhosis and abdominal ascites. Suitable diet पूछी है, मरीज सिरोसिस और एसाइटिस से सफर कर रहा है। सिरोसिस और एसाइटिस बीमारी जो है लीवर की प्रॉब्लम की वजह से होती है, और लीवर प्रॉब्लम में मरीज में कौन सी सूटेबल डाइट, लीवर सिरोसिस में कौन सी डाइट सूटेबल रहती है, ये जवाब आपको देना है यहाँ पे। फर्स्ट है high sodium low calorie, second है low potassium high calorie, third है high protein high calorie, fourth है low calcium low calorie. Which is the correct one? Which is the correct one? देखो सिरोसिस ऑफ लीवर का मरीज है, ग्लूकोज की कमी रहती है, कैलोरी तो कम देना ही नहीं है। तो किसी ने भूल से भी अगर ए और डी जवाब लिखा ना तो पंद्रह बार लिखिएगा, पंद्रह बार रिपीट जवाब लिखिएगा, क्योंकि कैलोरी कम देनी ही नहीं है। जब भी आपको लीवर की प्रॉब्लम वाला मरीज मिले उसको कैलोरी तो कम देनी ही नहीं है। रसगुल्ले खिलाओ उसको, रसगुल्ले रसगुल्ले, रस में डूबे हुए गुल्ले रसगुल्ले खिलाओ उसको, जरूरी है उसको, कार्ब्स चाहिए उसको, कैलोरी ज्यादा चाहिए, इसका मतलब कैलोरी तो उसमें ज्यादा रहेगी, है ना। तो जो बी, बी और सी में, तो जवाब बी और सी में रहेगा कि उसको कैलोरी तो ज्यादा देनी है, लेकिन साथ में आपको उस मरीज के अंदर एडिशनल प्रोटीन की भी जरूरत रहती है, क्योंकि उसमें प्रोटीन की डेफिशिएंसी होती है। तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा, प्रोटीन ज्यादा दो और कैलोरी ज्यादा दो। प्रोटीन इसलिए ज्यादा क्योंकि एसाइटिस है उसको, एसाइटिस कम करने में प्रोटीन मदद करेगा, एफएफपी देते हैं, एल्ब्यूमिन देते हैं इंट्रावीनस, है ना, तो वो मदद करता है। तो यहाँ पे बिल्कुल मैक्सिमम लोगों ने ठीक जवाब दिया, सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, वेरी गुड। लीवर सिरोसिस और एसाइटिस वाले मरीज में high protein high calorie diet, बहुत ही बढ़िया। आगे लेके चलता हूँ, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा।
Noble nursing institute, play store पे जाइए, टाइप करिए नोबल नर्सिंग इंस्टीट्यूट, लोगो मिलेगा, ऐप को इंस्टॉल करिए। सबसे पहला काम, प्ले स्टोर पे जाइए, टाइप करिए नोबल नर्सिंग इंस्टीट्यूट और लोगो दिखेगा, ऐप को इंस्टॉल करिए। बेहतरीन वीडियो लेक्चर, टेस्ट सीरीज वहां पे आपको इस ऐप पे मिलने वाले हैं। और इसके अलावा रेटिंग ऐप को करें जरूर और अपना एक कमेंट जरूर डालें ऐप के बारे में। नोबल नर्सिंग इंस्टीट्यूट के नाम से ऐप प्ले स्टोर के ऊपर इंस्टॉल करिए और जुड़ जाइए एक बेहतरीन इंस्टीट्यूट के साथ में, जो कि आपको प्रोवाइड कराने वाला है offline classroom study. First Feb से, एक फेब से ढाई से साढ़े पांच बजे का टाइम बैच का रहेगा। इवनिंग बैच है ये, two thirty to five fifty P M batch का टाइम है। दो दिन फ्री डेमो क्लास वहां पे रहेगा, two days free demo class वहां पे रहेगा। Two thirty to five thirty batch का टाइम है, दो दिन का फ्री डेमो क्लास रहेगा। रजिस्ट्रेशन ओपन है, एक फरवरी तक फीस जमा कराने पे सिक्सटीन थाउजेंड रहेगा इंस्टेंट ऑफ एटीन थाउजेंड, अठारह की जगह सोलह हजार। डॉक्टर एम डी सिंह के द्वारा संचालित इंस्टीट्यूट, जिसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक इस तरीके के हैं। और ये जो स्टडी रहेगी, ये जो फीस का क्राइटेरिया और जो सिलेबस है वो सिक्स मंथ का रहेगा। आप लोगों से गुजारिश, एक बार अपने सिलेबस को कंप्लीट करिए। एक बेहतरीन इंस्टीट्यूट विद बेहतरीन फैकल्टी जो कि आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं conceptual study, complete conceptual study, either medical surgical nursing, paediatric nursing, pharmacology, इसके अलावा ऑब्स्टेट्रिक एंड गायनेकोलॉजी, इसके अलावा fundamental of nursing, psychiatric, nutrition, microbiology, different type के सब्जेक्ट जिनका बारे में कंप्लीट डिटेल स्टडी अगर आपको करनी है तो जुड़ जाइए एक अनएक्सपेक्टेड गिफ्ट ऑफ सक्सेस वाले इंस्टीट्यूट के साथ में, नोबल नर्सिंग इंस्टीट्यूट। एड्रेस रहेगा ऑपोजिट लहरिया स्वीट होम, भगत की कोठी, न्यू पाली रोड, जोधपुर। तो बस दो काम करने हैं, ऐप को इंस्टॉल कर दो और ऑफलाइन स्टडी से जुड़ जाइए। फर्स्ट फेब से रजिस्ट्रेशन करिए और अपनी सीट कंफर्म करिए बहुत जल्दी। First Feb two thirty to five thirty, two days का फ्री डेमो क्लास। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं दोबारा एक नए एमसीक्यू सेशन के साथ में, कुछ इंपॉर्टेंट, कुछ ट्रिकी, कुछ कंसेप्चुअल एमसीक्यू को लेके इसी समय ठीक साढ़े नौ बजे दिल्ली। और आप लोगों से गुजारिश कि इस वीडियो को, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और मैक्सिमम लोगों तक अप्रोच कराएं, क्योंकि भगवान कृष्ण ने कहा था कि सारथी बने स्वार्थी ना बने। तो दिखाइए सारथीपन और कर दिखाइए कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहिए आपके जैसा। अगर आप कुछ अच्छा कर रहे हो तो डेफिनेटली भगवान ने आपको इंसान बना के कोई गलती नहीं की। तो मिलते हैं दोबारा एक नई एनर्जी के साथ में विद नया एमसीक्यू सेशन। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।